नमस्कार, चैनल में आपका स्वागत है, हेलो एरीज, स्पेशली ये वीडियो एरीज मकर लगन के लोगों के लिए बना रहा हूँ, अगर आपका लगन मकर है, मतला अगर आप एसेंडेंट मकर है, आपके बर्थ चार्ट में आप लगन आपका मकर राशी का बनता है, या बर्थ 20 मार्स से लेके 20 एप्रिल के बीच में आपका बर्थ हुआ है, तो आपका स्वागत है, और ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, अगर आप लोगों को फ्री कुनली चार्ट रिटिंग प्रोवाइट करता हूँ, अगर आपको फ्री कुनली चार्ट जरूर प्रोवाइट करूंगा, ये वीडियो में आप लोगों के लिए इसलिए बना रहा हूँ, एरिस लगन के लिए, क्योंकि सभी लोगों को मैं फ्री कुनली चार्ट रिटिंग नहीं दे पा रहा हूँ, और इस कारण वर्स सबको मैं मदद नहीं कर पा रहा हूँ, तो आज की राशी 12 राशों में सबसे पहली राशी एरिस की होती है, तो हम एरिस लगन के लोगों के लिए ये वीडियो सबसे पहले बना रहा हूँ, एरिस लगन के लोगों को डिफाइन किया जाए, तो इनकी राशी का मालिक होता है मार्स, मार्स आपकी राशी का मालिक है, आ और आपके western astrology के साब से आपका sign fire है और आपके इंडियन astrology या विदिक astrology के साब से दिखा जाए तो आपका sign movable है अगर movable sign और fire sign को मैं इसले बोल रहा हूँ इस कारणवर्स क्योंकि अगर fire sign को दिखा जाए तो fire sign courage leadership क्यों define करता है आग के सामने कोई tick नहीं पाता तो यह leadership को define करता है आग एक हिम्मत वाली चीज़े आगे कौन tick पाता है किसी के courage का आगे कौन tick पाता है जैसे fire के सामने कौन tick पाता है अगर आप हिम्मत करते हैं तो जिन्देगे में बहुत आगे बढ़ेंगे तो courage और leadership इस राशी के लोगों में बहुत अच्छी तरीके से within, in-build होती है ये लोग बहुत ही जाद है excited होते हैं क्योंकि movable sign है तो excited होते हैं चीजों में बहुत जल्दी इन लोगों में interest आता है कोई भी चीज इनको interest दिखता है कोई भी नहीं चीज होती है तो इनको interest जरूर आता है leadership quality में इनके बहुत अच्छी abilities होती हैं और courage में इनकी बहुत अच्छी abilities होती हैं politics भी एक पच्छा profession हो सकता है courage की बात की जाए और leadership की बात की जाए तो medical line में भी यह बहुत अच्छा profession की तौर पर काम कर सकते हैं क्योंकि Aries लगन के लोगों को courage और हिमत की जरुवत होती है हो medical line में भी courage और हिमत की बहुत जरुवत होती है कई लोगों को आपने सुना होगा medical ले लिया लेकिन खून देखते हैं बेऊश हो गए समझ नहीं आरा आप आगे करे क्या तो उन लोगों के लिए medical line नहीं है अगर आपने ले लिया है तो कोई बात नहीं आप कुछ और उसमें भी कुछ और चीजे कर सकते हैं लेकिन एरिस लगन के लोगों के स्पेसिफिकली सरजरी, सरजन, डॉक्टर और मेडिसिन लाइन बहुत अच्छा काम करेगा बिकॉस दिखा जाए तो ये लोग हिम्मत वाले होते हैं तो कुछ भी सरजरी अगर आप शरीर के ओर्गन के साथ खेलते हैं ना imperie सरीर के ओर्गन को रिपेयर करने का काम करता हैं खेलते हैं नहीं, इनसान को रिपेयर कर रहे हैं आप तो वो जो महनद कर रहे हैं, जो हिम्मत दिखा रहे हैं वो मंगल और बलेड को भी मंगल कई हथ तक तक Ranote करता है क्योंकि Red कलर का Blood होता है तो Aries लगन के लोग लिए surgeon और medical line बहुत अच्छा है अगर आप pursue करना चाहे तो इसमें भी pursue कर सकते है अगर आप army, policing, security और medical line में नहीं है तो भी आपके लिए एक और line बहुत बहुत बहुतरीन है वो है property अगर आप properties related self purchase या कोई भी business करते हैं तो भी आपके लिए बहुत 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 बहुतरीन ये राशी है अगर Aries लगन के लोग property में हैं तो आप aggressive seller होंगे, aggressive buyer होंगे और आप leadership quality में बहुत अच्छे होंगे तो आपकी बातों के हिसाब से भी आप business अच्छा run करेगा property में अच्छा love मिलेगा Aries लगन के लोग अगर private नौकरी में भी हैं तो भी वो देखेंगे तो leadership quality में होंगे अच्छा result देगा leadership quality में रहेंगे तो simultaneous लिए और चीज़ बोलूँगा Aries लगन के लोग बहुत ही excited और बहुत ही ज़ादा energetic होते हैं इसलिए आप देखेंगे कि party में अगर आप किसी party में जाते हैं तो आपके आजू-बाजू भी party नजर आएगी center of attraction आप नजर आएगे क्योंकि Aries लगन को लोग का काम है energy इतना burning होना fire sign है तो fire इतना ज़ादा होता है कि सब लोग attract हो जाते हैं इस personality के आजू-बाजू और इस personality को center of attraction बना लेते हैं Aries लगन को लोग self positive होते हैं मतलब खुदी के बारे में positive भी बहुत चीज़े बोलते हैं और खुद को बहुत कुछ excited खुद के बारे में हमेरे सब positive रहते हैं ये इनकी बहुत अच्छी quality होती है ये लोग कभी भी अपने को लेके ज़्यादा negative हो नहीं सकते हैं क्योंकि ये लोग fire हैं तो ये लोग हमेश्या ही excited अपने बारे में इनकी तारीफ करते हैं ये खुश हो जाते हैं ये important point है तो जो लोग इनकी तारीफ करते हैं इनके साथ इनको रहना पसंद होता है इसलिए वो negativity फील नहीं करते हैं और जो इन लोग की तारीफ करते हैं उनसे ये खुश हो जाते हैं और उनकी मदद भी बहुत करते हैं हाला कि इससे थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है कि जोटी तारीफ है आजकल दुनिया में बहुत जाता popular है जोटी तारीफ है लोग किसले करते हैं अपने फाइदे में तो इस चीज़ से थोड़ा सा बचके रहिएगा simultaneous से दी बोलूँगा अगर आप partnership ढूंड रहे हैं आपके just opposite अगर आपके लगन में देखा जाए तो लिब्रा बैठता है तुला राशी के लोग होते हैं अगर आपके relationship तुला राशी के साथ है तो आपके लिए बहतरीन है क्योंकि तुला राशी भी देखा जाए तो air sign है air sign यहां पे आपको बहुत ही अच्छा result देगा बहुत ही अच्छा आपको benefit देगा क्योंकि यह आपको balanced supply देगा oxygen की fire को क्या चाहिए होते है oxygen हवा तो लिब्रा sign आपको एक balance हवा देगा जिस कारण वस्ट आपको अपने आपको channel करने में अपनी future को अपनी life को channel करने में बहतरीन मदद मिलेगी airis 11 के लोगों के लिए लिब्रा राशी बहतरीन रहेगी अगर आप लिब्रा के साथ contact में है या लिब्रा आपकी relationship में है तो वो आपके लिए बहुत अच्छा है मदद करेगा reason being के लिए खुद एक leadership quality में होता वो आपको उठाएगा आपको बिठाएगा अपने साथ बिठाएगा क्योंकि fire और fire एक दूसरे को attract करेंगे और आपको बहुत अच्छा benefit मिलेगा आप भी उनको as a leader अगर choose करते हैं या as a respect करते हैं आप लीडर होंगे भी तो भी आप हो सकता जीकि उनको अपने से बड़ा लीडर और उनको एक आइडल की तरह माने और वो कारणवास आपके लिए बहुत ही भेतरीन होगा थोड़ा सा अपने आपके अगर कहीं inferiority complex है उसको manage करिएगा because यहां पे आप दोनों ही एक दूसरे के लिए बहतरीन match है इसके इलावा Sagittarius यह भी एक fire sign है और यह fire sign होते होए भी लेकिन आपके लिए बहतरीन रहेगा उसका reason यह है कि Sagittarius का जो owner है वो Jupiter है जूपिटर आपको उतना ही अपनी तरह से fire देगा जितना आपको needed है और यहां बनाते हैं तो भी आपके लिए बहतरीन है यह तीन राशी बहतरीन है आपके लिए अगर लियो लिप्रा और Sagittarius आपके लगन में आपके साथ relationship में आप जाते हैं या आप Sagittarius लियो और लिप्रा है तो आपके लिए Aries लगन के लोग भी अच्छा काम करेंगा Simultaneously एक और चीज़ है अगर हैं तो आप सुन लिजिए अगर आप यह इन तीर राशों के हैं तो Aries कैसे हैं यह भी सुन लिजिए आपके लिए अच्छा रहेगा Simultaneously इसके इलावा Gemini और Aquarius लगन के लोग भी काफी अच्छा काम करेंगे क्योंकि यह लोग भी Aries sign होता है तो balanced आपको रखेंगे और अच्छा relationship आपके साथ maintain रख सकते हैं तो यह कुछ राश्या है जो partnership के लिए आपके लिए बहतरीन रहेंगे इसके इलावा अगर मैं बोलू तो moveable sign है तो excited बहुत रहते हैं यह लोग और बहुत ही ज़्यादा fast forward होते हैं और फिर नई चीजों में चाहते हैं तो हमें इसके excited रहते हैं fast रहते हैं और इन लोगों को इन सब चीजों में अच्छा लगता है अगर मैं यह सब cover कर चुका हूँ तो अब बचा क्या है इनमें confidence बहुत रहता है, confidence बहुत अच्छे रहती है, ये लोग confidence के label पे काफी अच्छा रहता है, ये लोग कहीं पे भी खड़े होगे, जैसे leadership quality है, तो confidence तो अच्छा रहे गई, अब बात कर लेते हैं, positive planets की, अगर आपकी राशी में, अगर आप Aries लगन के हैं, मकर राशी के हैं, तो आपके लिए Jupiter, Moon, Sun, ये और Ketu, ये आपके लिए positive हैं, ये आपके लिए बहुत अच्छे planets हैं, अगर इन लोगों की placement आपकी कुल्डी में बहुत अच्छी जगा पे होती है, तो आप लोगों को बहतरीन result मिलेगा अपनी life में, अगर कुछ अच्छी जगा पे ना साइन है Venus यहां पर आपके लगन में, वो ना बुरा है ना अच्छा है, अगर बुरे के साथ रहेगा तो बुरा result देगा, अच्छे के साथ रहेगा तो अच्छा result देगा, हाला कि मैं उसे negative ही मानूंगा, तो Venus, Mars और Venus, Mercury और Saturn आपके लिए और राहू, राहू भी आपके लि वो 28 है, after 28, Mars maturity पे आ जाता है, तो अगर Mars 28, 18 साल के बाद अगर maturity पे आता है, तो 18 साल के बाद आपको अच्छे benefit मिलेंगे, बहुत अच्छा result मिलेगा, अगर Mars 28, आपकी age 28 के, 27 है 28 के आसपास है या उसके उपर है, तो आपको Mars की अच्छे benefit मिलेगा, आपके लगन के लोग देखे, लगन, लगन में अगर कौन कहां बैटा हुआ है, वो क्या result देगा, ठीक है, मैं बात कर लेता हूँ, अगर कुछ रह गया है, वो भी देख लेते हैं, politics के बारे मैंने बोल दिया, politics और medical line में आप बहुत अच्छा कर देगे, property के related बहुत अच्छा करेंगे, इसके इलावा, policing और army में आप बहुत अच्छा relationship कर सकते हैं, इसके इलावा, भी कोई भी leadership quality में, आप अच्छा result करेंगे, इसके इलावा, हम बात कर लेते हैं, मार्स, अगर मंगल आपके पहले घर में बैठा हुआ है, तो आपके लिए ये positive मंगल है, अपने लगन, अपने bird chart पर आप specifically check कर लिजे कि अगर मंगल आपके पहले घर में बैठा है, तो आपके लिए positive sign करेगा, यहां से मंगल चौथे, साथवे और आठवे घर में देखेगा, इसकारण वश आपके लिए, आपको मांगली जरूर कर देगा, लेकिन इसके साथ में, आपकी growth में कोई कमी नहीं होगी, तो मंगल पहले घर में आपके लिए यहां पर शुब result देंगे, इसके लावा मंगल के लावा पहले घर में अगर सूर्य बैठते हैं, तो भी आपके लिए बहतरीन result देंगे, मंगल सूर्य अगर पहले घर में बैठते हैं, तो यह उच के हो जाते हैं, और यह उच क होने के कारण अपनी मित्र राशी होने के कारण आपको गरम जरूर दिमाग के कर देंगे तोड़से गरम दिमाग के जरूर देंगे लेकिन इसके लावए और कुछ खराबी नहीं देंगे सात्वी दिश्टिस मैरेrom कंवा पर पड़े आपकी वाइफ से आपको बहुत सपोर्ट मिलेगा, फाइनेशल गेन मिलेगा, आपकी अंडर वो आपके हिसाब से बहुत अच्छी तरीकी से अपनी परसनल लाइफ चलाएंगी, इसके इलावा अगर मून सेकेंड हाउस में बैठते हैं, तो एक्जल्टेट हो जाते हैं, मू यूपिटर भी आपको बहतरीन रेजल्ट देगा, लाइफ में बहुत कमाइगे और बहुत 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 इलिप्ला लाइन में बहुत अच्छा आगे जाने के चांसिस आपके बन जाते हैं इसके इलावा अगर देखा ज़िता नवम भाव में मंगल या जूपिटर कोई भी बैटे तो आपके लिए बहतर रिजल्ट करेगा और दसम भाव में अगर मंगल बैटे तो भी आपके लिए बहुत अ तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा मंगल यहां पर बैठा हुआ क्योंकि वह अपनी चौति देशी से नंगल लगन को देखेगा तो अपनी करम भाव अपनी मैना से आपको बहुत अच्छे आगे के फ्यूचर का रिजल्ट बहतरीन मिलेगा इन राशियों के बारे इन सब चीजों को बोलते हुए एक चीजों को मैं इंपॉर्टन बोल देता हूँ जो नेगेटिव पॉइंट है इस राशिय के बारे में वो यह है जिकि यह लोग जल्दी ठक जाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा फायर होता है फायर जतनी जल्दी जल्दी यह एक्जास् सकें तो ठकें मत अपने इनरजी को चैनलाइज करिए तो 28 साल के बाद इनको थोड़ा से उसमें मदद मिलेगा ठक जाते हैं थोड़ा ज़्यादा दिमाग गरम होता है और कुछ भी काम जो शुरू करते हो सकता है कभी-कभी उनको कंप्लीट ना कर पाए इसके इलावे इस पॉइंट से इन सब चीजों को बचने इन सब चीजों से बचने की कोशिश करेंगा अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए चैनल सब्सक्राइब करें फ्री कुंडी चार्ट सेलेक्शन के लिए अगर आपको अपनी सिलेक्ट करवानी है कुंडी तो वाट्साप पे वीडियो डिस्क्रिप्शन नंबर दे रहा हूं उसमें आप वाट्साप करिए अगर आपकी कुंडी सिलेक्ट होती है तो आपके दो सवालों के जवाब जरूर प्रोवाइट के जाए चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा थैंक्यू नमस्ते